और आप कुछ गल्ती हो गई होतो हमें माफ कर दीजियेGA कोई आप झाहिए जल्दी जाहिए जल्दी जाहिए क्या राणी साईबा ते रॉक्या है इक्ष्छ धरी चाहिए नागीन जी जाने से पहले हमारी एक आखरी इच्छण तो पूरीस करते जहें गॉरुशी जी जुरुमिंगे स्विज ऑ शबते है कि इनके जाने से पहले हमें एक बार चाहते हैं कि ये इच्छा धारी नागिन हमें नागिन बन कर दिखाए ये कैसी इच्छा हुई बीरबल वही तो जापना नागिन बनने के बाद अगर इसने इन्हीं को डश लिया तो जापना अगर इन्हों ने हमें दसने की कोशिश भी की तो हम इन्हें काबू कर लेंगे इस लाठी से ये क्या घ्रेया अरे नागिन जी लाठी हमारे पास रहने दीच आप नागिन बन कर दिखाए दादाची ने समझाए नागिन मनना हमारे बस में नहीं है ये तो उपर वाले का करिश्मा है जहां जापना बात तो इनकी सही है बीरबल अगर आम इंसान के हाथ में होता तो हम सब नाग और नागिन मन कर डोल रहे होते ये इनके हाथों में नहीं ये तो उपर वाले का करि पशानान होफ जापना यह की एक क्या कि है हमारी कुछ समझ में नहीं आई हम समझाते हैं जापना गौर फोर्माई यह लड़की जो कि इछाथारी नागीन है जब यह नड़की से क्न अधी बणे तो क्या किसी ने इसे आगिन बनते देखा तो वैसे ही जब नागिन से दोबारा ये लड़की बनी तो क्या किसी ने इसे लड़की बनते देखा? जब भी ये लड़की से नागिन ये नागिन से लड़की बनी तो बनी बनाई ही मिली किसी पेड़ या पर्दे के पीछे से निकलते यह आप कहना क्या चाहते हैं बिर्बल हमारी आखों के सामने जो हमने देखा वो गलत था बिलकुल जा बना सरा सर गलत था बलके हम तो पहले दिन से कह रहें कि छाधारी नागिन जैसी कोई चीज़ होती ही नहीं है अगर इस वत दर्वार से हम सब यहां से चले जाए तो यह लड़की फिर से नागिन बन सकती है जहापना हमें लगता बिर्बल जी पाकल हो गया है कभी कहते हैं कि यह नागिन नहीं बन सकती है और कभी कहते हैं कि यह नागिन बन सकती है दो लॉखयां आप बना यह घूल गोलगोल बातें नहीं भालके जो कुछ भी हो रहा है इस आप सबने जो नागिन देखी थे वह सब लड़की मी नहीं वलके इस लकडी में तो इच्छाधारी लकडी अभी बताते हैं यह देखे रानी साहिबा कहीं आपको ना काट ले अरे पीरबिल जी समभल के कहीं आपको दस ना ले हमें कुछ नहीं होगा उरुशी यह सब क्या है बीरबल हम समझाते हैं जापना इस लाठी के अंदर जो नागिन है वो डाला जी की बरसों से प्यार से पाली हुई नागिन है जब भी इने अपनी इस पोती को नागिन बनाना होता था तो ये अपनी पोती को किसी ऐसी जगा छुपा देते थे जहा कोई ने देख न सके और अपनी लाठी में से ये नागिन बाहर निकाल कर रख देते थे और जब भी इस नागिन के सामने कोई आ जाता तो सब से पहले ये दादा जी चिला देते कि मेरी पोती नागिन बन गई और वैसे ही जब भी नागिन से फिर से इने अपनी पोती को लड़की बनाना होता था तो नागिन को इस लाठी के अंदर छुपा लेते थे और मौका आते ही अपनी पोती को सामने कर देते थे और लोगों को लगता था कि नागिन से फिर से इनकी पोती बन गई तो ये था इनके लड़की से नागिन और फिर नागिन से लड़की बनने का सारा खेद लेकिन वो शिकायत करता वो पांच लोगों की डसने की बात भी बलून का क्या? वो भी इनके याद भी थे बल्देव जी, बल्के ये दोनों तो खुद चाहते थे कि ये बात जहाँ पना तक पहुचे, हम तक पहुचाने का, हम तक क्यों? अब वो तो यही बताएंगी आपको, बताए, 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 ताकि आपके सामने मुझे नागिन बनता दिखा सके और आप इतने बड़े समराड, यती सच में मुझे एक बार नागिन मान लें, तो सभी लोग आपकी बात का यकीन करेंगे, दादजी यही चाहते थे और क्यों? ताकि पूरा गाओं ही नहीं, पूरा देश मुझे इच्छदारी नागिन समझके, पेरी पूझा करे चड़ावा चड़ाए, रुपे, पैसे, जेवरा चड़ाए, और यही मेरे दादजी चाहते थे जा पना, आज के समय में अंद विश्वास के नाम पर, पूझा पाट, देवी देवताओं की कमाई से बढ़कर, आसान की और मुफ्त की कमाई कोई नहीं होते और ये भी यही चाहते थे वाह बीरबल, वाह, वाह, वाह बीरबल, हमने तो सिर्फ वही देखा जो इन लोगों ने हमें दिखाया लेकिन आपने वो देखा जो इन लोगों ने चाहा आज हम सिर्फ एक बात कहना चाहें कि अगर बुद्धी हो तो हमारे जैसी हो आप जैसी क्यों अरे हमी ने तो आपको रखा तो आप से होशियार तो हम हुए यह तो है